नमस्कार में हूँ आपके साथ समसीर से आप इस वक्त मेरे साथ देख रहे हैं साइनीश 24-7 लाइप सच की आवाज आए आपको रूपरू करवाते ही कुछ हम खस मुद्धों पर आपको रूपरू कि अजिए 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 आपको रूपरू की इस तर्प्रदेश कांजेश कमीटी के दोबावार, नुक्तानपूर में घटना हुई एक रामट परिवार को जिन्दा जला दिया गया और प्रसाशन के सारे जिम्मेदार अधिकारियों के सामने वो लोजर के माध्धन से छपपर को पलड दिया गया आग लग गई लोग गिंदा जल गए उसी धर्टना को लेकर के आज हम लोगों ने धर्णा प्रजशन किया और हम मांग करते हैं कि ऐसी कारवाई उत्तरपदेश सरकार रोके गरीबों को मजलूमों के साथ जो तरह हो रहा है उसकी कड़ी सब्दों में निंदा करते हैं और जब कि हाई कोड और सुप्रिम कोड का आदेश है कि जब तक किसी मुकदमे का निस्तारण नहीं हो जाता है त लेकिन उसके बावजूद भी ये बेलगान सरकार आना साही सरकार जबर्जस्ती जड़ीवों के उपर जो है उनके मकानों में जबर्जस्ती बुल्डोजर चला रही उसी कि विरोज में आज हम लोग यहां से कषिए प्रदीव मिस्ता अंस्रुमन सहीर अंग्रेश है परशासर का ये ताला साही रवाय हो गया है और सरकार जंडे के बल्पेर जो गरीबों के मकाने उसको भी तोड़ लही है जो अज्वाइज है उसको भी तोलने का काम कर रही है या। थो महिलाओं ने उसका और परयौत किया लेकिल पर्शासर नहीं माला और उन्मछों तो महिलाओं उन्म परहत्या की जलकर आत्में परिफ्या जन विरोदी सरकार है, इनके हाँ गरीबों का कोई मतलब नहीं है, ये पूंजी पत्यों की सरकार है, हट धर्मी सरकार है, जो कानून के खलाब जाकर के सम्विदान के खलाब जाकर काम करती है, मैं मांग करता हूँ को जो कानपूर में हिर्दय विरातर गटना कल हुई है उसकी फूर लूप से जाज किसी उच एजंसी द्वारा कराई जाए और जो लोग जो महिलाय मारी गई है उनके परिवार को मौजा दिया जाए यही हम लोगों की मांग है इसु को लेकर आज हम किया है मोहमद असलम शेहर उपादेश शेहर कांगरेस कमिटी पर जाए तो